अधर्मम धर्ममिति या मन्यते तमसावृता सर्वार्थान विपरीतांश्च बुद्धि सा पार्थ तामसी। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के अठारहवें अध्याय का बत्तीसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, अधर्मम धर्ममिति या, अर्थात जो धर्म अधर्म को ऐसे मन्यते तमसा आवृता, अर्थात मानती है अंधकार से ढककर, सर्वार्थान विपरीतांश्च, अर्थात सभी अर्थों में विपरीत, बुद्धि सा पार्थ तामसी, अर्थात वह बुद्धि हे पार्थ तामसी होती है। तो श्री कृष्ण अब तमोगुण से प्रभावित बुद्धि के विषय में कहते हैं कि ऐसी बुद्धि जो अंधकार से ढक जाने पर अधर्म और धर्म को विपरीत मानती है, अर्थात वह अधर्म को धर्म मानती है और धर्म को अधर्म मानती है, इस प्रकार की जो बुद्धि होती है वह तमोगुण के प्रभाव से जो चल रही बुद्धि है वह होती है। तो तमोगुण को हम जानते ही हैं कि ये जो गुण है यह अज्ञान और क्षय से जुड़ा हुआ गुण है। तो इसलिए यह स्पष्ट है हमारे लिए कि क्योंकि अज्ञान का प्रभाव हो गया है ऐसी बुद्धि पर, तो ऐसी बुद्धि जो होगी वह धर्म को अधर्म मानेगी और अधर्म को धर्म मानेगी। तो जो तमोगुण वाली बुद्धि वाला व्यक्ति है वह सत्वगुण से प्रभावित जो बुद्धि वाला व्यक्ति है उसके बिल्कुल विपरीत चलेगा। तो जो सात्विक व्यक्ति अच्छा मानता है उसे जो तामसी व्यक्ति है वह बुरा मानेगा, और जो तामसी व्यक्ति अच्छा मानता है उसे सात्विक व्यक्ति जो है वह बुरा मानेगा। तो बिल्कुल विपरीत हो जाता है। अब इस प्रकार से होने के कारण ही जो है जो तमोगुण से प्रभावित व्यक्ति होता है वह स्वयं का नाश कर लेता है। तो इसके बहुत से उदाहरण जो कि आप देख सकते हैं, जैसे मान लीजिए करेले का उदाहरण ले लीजिए आप। अब करेला जो होता है वह स्वाद में कड़वा होता है, किंतु स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो जो सत्व गुण वाला व्यक्ति है वह करेले को अच्छा मानेगा, वह बोलेगा कि ये मेरा स्वास्थ्य अच्छा बनाता है तो इसलिए करेला मुझे भोगना चाहिए, करेला मेरे लिए अच्छा है। वहीं पर जो तमोगुण वाले व्यक्ति होगा वो बोलेगा कि अरे जो करेला होता है वह तो कड़वा होता है, तो खाने में जो है वह बिल्कुल भी स्वादिष्ट नहीं होता, इसलिए करेले को मैं नहीं खाऊंगा। तो अब जो तमोगुण वाला व्यक्ति है वह करेले को न भोग करके अपने स्वास्थ्य को उत्तम नहीं बना पाता। वहीं पर जो सात्विक व्यक्ति होता है वह करेले का भोग करके अपने स्वास्थ्य को उत्तम बनाता है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि तमोगुण वाला जो व्यक्ति है वह जो उसके लिए अच्छा है उसे उसके लिए बुरा मानता है और इस प्रकार से स्वयं का ही नाश करता है, वह अपने स्वास्थ्य को ही बिगाड़ता है। या और भी उदाहरण होते हैं, जैसे आप पतंगे का उदाहरण ले लीजिए कि जो पतंगा होता है वह अग्नि में स्वयं को झोंक देता है। तो अब अग्नि में स्वयं को झोंक देना तो स्वयं का नाश ही करना है, किंतु वह इसी को अपना धर्म मानता है कि भाई अग्नि में झोंक जाओ। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि जो रात के समय अग्नि होती है या जो ज्योति होती है वह उसकी बुद्धि को नष्ट कर देती है। उसकी बुद्धि जो होती है वह धर्म को अधर्म मानने लगती है और अधर्म को धर्म मानने लगती है, और इस प्रकार से जो है वह ज्योति में ही स्वयं को झोंक देता है। वह सोचता है कि इस ज्योति में स्वयं को झोंक लेना ही मेरा धर्म है। तो इस प्रकार से जो है वह स्वयं का ही विनाश कर लेता है। तो जब अंधकार से ढक जाता है, जब अज्ञान के अंधकार से कोई बुद्धि ढक जाती है, तो उस बुद्धि को फिर ठीक प्रकार से समझ में नहीं आता कि क्या उचित है और क्या अनुचित है, और इस कारण से जो है वह अनुचित कार्य को उचित समझने लगती है। इसीलिए तो कहा जाता है विनाशकाले विपरीत बुद्धि। तो जब तमोगुण का प्रभाव आएगा तो विनाश की ओर ही व्यक्ति जाएगा, और विनाश की ओर जाने के लिए जो बुद्धि होती है वह विपरीत ही होगी, वह धर्म को अधर्म मानेगी और अधर्म को धर्म मानेगी, और इस प्रकार से जो है वह स्वयं का नाश कर लेगी। तो इसलिए जो तमोगुण में जा गई जा रही जो बुद्धि होती है वह नाश ही लेकर के आती है, क्योंकि वह क्षय ही करेगी, वह धर्म को अधर्म मानेगी और अधर्म को धर्म मानेगी, और इस प्रकार से जो है अपना विनाश कर लेगी। तो यही तो फिर जो है बोला गया विनाश काले विपरीत बुद्धि। तो विपरीत बुद्धि से विनाश ही होता है। जब विनाश आता है किसी का तो उसकी बुद्धि विपरीत ही हो जाती है, तमोगुण में प्रभाव में चले जाती है। तो यही संदेश यहाँ पे था इस श्लोक में। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।